हेलो फ्रेंड्स, ACM Annapurna Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ veg mayonnaise sandwich की रेसिपी। तो चलिए जल्दी से इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। Veg mayonnaise sandwich बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग स्टफिंग की तैयारी करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है गाजर। इसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च और खीरा। साथ ही में इसमें डाल देंगे टमाटर और हरी मिर्च। और ये लास्ट में हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे चार बड़े चम्मच mayonnaise. Mayonnaise डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच टोमेटो सॉस और साथ ही में डाल देंगे एक चम्मच चिली सॉस। अब इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच सादा नमक, एक चम्मच चाट मसाला, आधी छोटी चम्मच काला नमक और ये लास्ट में ओरिगेनो डाल देंगे। तो सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और स्टफिंग जो है वो बनकर तैयार है। तो इसे अब हम कवर करके थोड़ी देर के लिए साइड में रख देते हैं और तब तक हम लोग ब्रेड को अच्छे से सेक लेते हैं। तो ब्रेड को हम लोग यहाँ पर अच्छे से टोस्ट कर लेंगे। तो इसके लिए अभी हम लोग बटर का यूज़ नहीं करेंगे। तो पहले मैंने यहाँ पर दो ब्रेड ही लिया है। इसे दोनों साइड से ही अच्छे से टोस्ट कर लेंगे। इसके बाद हम लोग फिर से दो ब्रेड और लेंगे। इसे भी ठीक इसी तरह से करना है और ब्रेड को हमें ज़्यादा क्रिस्पी नहीं बनाना है। तो ये एक साइड से अच्छे से सेक चुका है। अब हम इसे दूसरे साइड भी अच्छे से सेक लेंगे। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसके बाद हम लोग इसके एजेस को चाकू से कट कर लेंगे, बिल्कुल ठीक इस तरह से। तो इसे अच्छे से चारों तरफ से हम कट कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल ठीक इस तरह से। और ये जो किनारा वाला पार्ट है इसे हम लोग फेंकेंगे नहीं, इससे हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। अब इसके बाद हम लोग एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे और इसके चारों तरफ अच्छे से बटर लगा देंगे। इसके बाद जो हम लोगों ने स्टफिंग तैयार करके रखी हुई थी उसे इसके ऊपर डाल देंगे और इसे अच्छे से चारों तरफ फैला देंगे। अब इसके बाद हम लोग फिर से एक ब्रेड लेंगे और उसके ऊपर भी बटर को अच्छे से डाल देंगे। इसके बाद इसे ठीक इस तरह से रख देंगे। अब ठीक इसी तरह से हम और एक sandwich तैयार कर लेते हैं। आप इसे कभी भी आसानी से बना सकते हैं। इसे बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं है। बच्चों को आप आराम से टिफ़िन में इसे दे सकते हैं। अब इसके बाद हम इसे बीचों बीच ठीक इस तरह से कट कर लेंगे। तो veg mayonnaise sandwich जो है वो बनकर तैयार है। इस रेसिपी को एक बार घर पर आप लोग जरूर बना करके देखें और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए कि आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलती हूँ मैं आप सभी से अपनी नेक्स्ट रेसिपीज़ में। अभी के लिए bye bye friends, thank you for watching my video.